हाई वेलकम टू लॉक तो अभी जो मैं आपको एक चीज दिखाने वाली हूँ हमारे यहां हिमाचल में जो है वो बराश के फूल होते हैं तो उसकी हम चटनी बनाएंगे तो आपको दिखाएंगे कि वो चटनी कैसे बनती है तो पहले आप जो है हमारे जो बराश के फूल है उनको देखिए इनको बराश के फूल बोला जाता है यह जितनी उंचाई होती है हिमाचल जैसे हिमाचल में उत्राखन में यह पाए जाते हैं तो हम अभी इनको साफ कर रहे हैं और जब यह साफ हो जाएंगे तो यह कुछ ऐसे दिखाई देंगे यह इस तरीके से फिर हम इ आज नमक हरा धनिया डालके इसे कूटेंगे और इसकी चत्नी बनाएंगे तो आप देखते रहिए थोड़ी देर बाद आपको हम चत्नी दिखाएंगे की चत्नी कैसे त्यांगे पूल जो आई हो बेकुल साफ हो जाएं इस तरीके से देखिए आपसे दोने जाने में अच् आपके इनका जो भी इनमें स्मिट्ची हुए रहा है वो सब निकल जाएं अब हमने तो ढूल जो लिए अब हमें थोड़ी देर इनका पानी निकल जाए ऐसे ही रख देंगे आयां वह यहां यहां आघा कता हुआ प्याज यहरी मिर्च हरा धनिया और वाध म्मख नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च यह यह डालें गे और फिर हम इसे फूतना शुरू करेंगे तो देखिया है ឫ्यार हम एसमें प्याज Gill जाल बीृज पानी चुंसे जालेंगे नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च पहले हम इसे ही कुटेंगे थोड़ा कुट जाएगा जैसे थोड़ा महीन हो जाएगा तो उसके बाद जो हम फूल डालेंगे क्यूंकि फूल कुटने में जो है ज्यादा टाइम नहीं लगता है तो अभी हम इसे कुटना स्टार्ट करेंगे तो यह हम इसे कुटी गंटे में पीच रहे हैं देखते रहे हैं आप